बने रहिए हमारे साथ हरियाणा पंचायत चुनाव की हर नई अपडेट के लिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर किसी को नई खबर हरियाणा पंचायत चुनाव की मिलती रहे। जन्म, मृत्यु व रिहायशी प्रमाण पत्र कैसे बनेंगे?
इसमें संबंधित ग्राम पंचायत के बीडीपीओ बनाएंगे। इसके लिए गांव के नंबरदार से तस्दीक करवानी होगी और साथ ही शपथ पत्र देना होगा। जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र कैसे बनाए जाएंगे? यह नंबरदार की तस्दीक से बनेंगे, वेरीफाई बीडीपीओ ही करेंगे। बुढ़ापा पेंशन कैसे बनेगी? नंबरदार तस्दीक करेंगे और बीडीपीओ आगे की कार्रवाई करेंगे। आवेदन बीडीपीओ के पास ही करना होगा। गांव के विकास कार्य कैसे होंगे, इससे संबंधित भी सूचना है कि विकास संबंधित संबंधी आवेदन कहां से दे सकेंगे। गांव की गली की मरम्मत से लेकर सभी विकास कार्यों की पावर बीडीपीओ के पास आ गई है, इसलिए उन्हें ही लिखित में एप्लीकेशन देनी होगी। जी हाँ, सबसे ज़्यादा अधिकार जो है वो बीडीपीओ के पास आ गए हैं। पंचायती जमीन के ठेके की प्रक्रिया भी अब किसके पास रहेगी? देखिए, पंचायत से संबंधित सभी कार्य बीडीपीओ के हवाले हैं, यह प्रक्रिया भी वही पूरी करवाएंगे। अब जो पंचायत से संबंधित जो भी कार्य है उसमें सब कार्य लगभग लगभग हर कार्य बीडीपीओ के पास आ गया है और वो नंबरदार और बीडीपीओ दोनों के पास ही जाना पड़ेगा आवेदन के लिए लोगों को, और वही इनका कार्य करेंगे। और सरपंच चुनाव से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट अगर आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि कोई भी नई सूचना जैसे ही आती है तभी हम आपको इन सूचनाओं से अवगत करवा देते हैं। और आप हमारी वीडियो को इतना लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब किया आपने चैनल, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।